Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आप लोग को एक स्केच दिखाऊंगा जो कि मैंने अभी कुछ ही दिन पहले बनाया है। ये ब्राइड और ग्रूम का स्केच है। इसकी ऑलरेडी मैं टाइम लैप्स वीडियो डाल चुका हूँ, तो आप लोग जो है नीचे टाइम लैप्स वीडियो पे जाके इसको देख सकते हैं। तो आज मैं जो है ये ब्राइड और ग्रूम का स्केच बना रहा हूँ। ये ए थ्री साइज़ के ऊपर मैं बना रहा हूँ। जो भी ज़्यादातर आप लोग जो है कपल स्केचेस बनाया करिए वो ए थ्री साइज़ पर लिया करिए, क्योंकि ए फोर साइज़ पे कुछ ज़्यादा ही छोटे हो जाएंगे और आप लोग के जो स्केच होगा वो अच्छा भी नहीं लगेगा, आपके क्लाइंट को भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए मैं आप लोग को रिकमेंड करता हूँ कि हमेशा आप लोग ए थ्री साइज़ पे ही कपल का स्केच बनाए। तो यहाँ पे आज मैं ब्राइड एक बना रहा हूँ और एक ग्रूम बना रहा हूँ। और यहाँ पे जो है फ़ोटो एकदम खड़ी थी, हॉरिजॉन्टल थी, तो यहाँ पे जो है मैंने इसको ऐसे सीधे पेपर को रख के इसको बनाया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आईब्रोज़ को बना रहा हूँ। और आप लोग जो है जब भी लेडीज़ का किसी फेस बनाया करिए तो उसमें काफ़ी लाइट शेड करने की कोशिश करा करिए, क्योंकि कई बार ज़्यादा लेयरिंग के चक्कर में आप लोग उसको काला कर देंगे और गंदा कर देंगे। अब यहाँ पे आइज़ को मैं बना रहा हूँ। आइज़ जो है इनकी झुकी हुई है, तो जो है वहाँ पे आइज़ के अंदर का हम लोग कुछ नहीं बनाना है, तो इससे हम लोग को आसानी हो जाएगी। अब मैं आइज़ की आई बना रहा हूँ, तो उसके लिए मैं फोर बी mechanical pencil का यूज़ कर रहा हूँ। और आप लोग नोज़ के बीच में थोड़े शेड बढ़ाते घटाते रहा करिए, अपने हिसाब से ब्रिजेस वगैरह देखते रहा करिए, क्योंकि जब आप लोग अगल बगल चीक्स वगैरह पे शेड करते हैं तो नोज़ के शेड्स कई बार कम हो जाते हैं। अब यहाँ मैं चीक्स पे शेड कर रहा हूँ और आप लोग देख रहे हो कि मैं सर्कुलर मोशन में शेड कर रहा हूँ, ताकि जो है चीक्स गोल लगे और जो इनके चेहरे पर हंसी है वो भी बराबर हम लोग को दिखे। अब यहाँ पे मैंने जो है गोल गोल इसको शेड कर दिया और जो हाईलाइट है उसको भी मैंने हल्का इरेजर की मदद से बनाया है। यहाँ पे मैं नीडेबल इरेजर यूज़ करता हूँ जब भी मैं स्किन के ऊपर हाईलाइट देता हूँ। अब दोस्तों मैं इसको जो है इनके लिप्स बना रहा हूँ। लिप्स बनाते टाइम मैं फोर बी mechanical pencil का यूज़ कर रहा हूँ। और दोस्तों आप लोग देख रहे हो कि मैं ऊपर की तरफ भी जो है इसको थोड़ा थोड़ा करेक्शन करता रहता हूँ। तो स्केच बनाने का मतलब ये नहीं होता है आपने एक बार आइज़ बना दी तो आपको कुछ नहीं करना, उसके बाद आप लोग जो है अपने हिसाब से उसको घटाते बढ़ाते रहा करिए। आइज़, नोज़, लिप्स जो भी हो आप लोग अपने हिसाब से करते रहा करिए। अब यहाँ मैं जो है इनके माउथ को बना रहा हूँ। माउथ पे ज़्यादा शेड वगैरह नहीं है तो आप लोग ज़्यादा शेड्स करने की कोशिश ना करिएगा। लेडीज़ के फेस पे ज़्यादा शेड आपने जहाँ करने की कोशिश करी वहाँ पे जो है लेडीज़ का फेस ख़राब हो जाता है, तो इसलिए आप लोग कम से कम शेड्स को एकदम इवनली और स्मूथली करा करिए। मेंस के फेस में आप लोग थोड़े ज़्यादा शेड कर देंगे तो चल जाएगा, क्योंकि मेंस का जो है ज़्यादातर कॉम्प्लेक्शन डार्क होता है। अब मैं इनके हेयर्स बना रहा हूँ। हेयर्स बनाते टाइम भी काफ़ी ध्यान दीजिएगा कि जो हेयर्स बाहर निकल रहे हैं और हेयर्स का जो डायरेक्शन है वो आप लोग हमेशा ध्यान से देख के जिस डायरेक्शन में हेयर्स जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में हेयर्स बनाने की पूरी कोशिश करा करिए। अब यहाँ मैं ज्वेलरी बना रहा हूँ। ज्वेलरी जो है मुझसे इतनी अच्छी नहीं बनती, लेकिन फिर भी जितनी मैं बना पाता हूँ बनाता हूँ। अब यहाँ पे देख रहे हैं हेयर्स जो है राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो मैं राइट डायरेक्शन में ही सारे स्ट्रोक्स लगा रहा हूँ। उसी हिसाब से आप लोग जो है, जैसे कि आप लोग अगर लेफ्ट और राइट जा रहे हो तो आप लोग लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में स्ट्रोक्स लगाइएगा। अब अच्छे से आप लोग बीच में थोड़ी हाईलाइट्स वगैरह भी छोड़ते रहा करिए। जब आप लोग ज़्यादा हेयर्स वगैरह बनाते रहेंगे तो आप लोग को पता रहेगा कि जो है हाईलाइट्स आप लोग बीच में हेयर्स को बनाते टाइम ही छोड़ सकते हैं। और आप लोग देख सकते हैं मैंने बिना हाईलाइट्स के भी आप लोग जो है आसानी से अच्छे रियलिस्टिक हेयर्स को अप्रोच कर सकते हैं। तो आप लोग देख रहे हैं मैंने बिना किसी Tombow mono zero eraser, किसी भी फैंसी इरेजर का यूज़ करे बिना, हाईलाइट के बिना ही अच्छे खासे रियलिस्टिक हेयर्स बना ली, क्योंकि मैंने डायरेक्शन को ऑलरेडी डिसाइड कर लिया था कि किस तरफ जाएगी।
अब मैं इनके नेकलेस को बना रहा हूँ। नेकलेस बनाते टाइम भी आप लोग काफ़ी ध्यान दिएगा, क्योंकि जो फोटोज़ होती हैं काफ़ी ज़्यादा ब्लर होती हैं, तो नेकलेस के जो डिज़ाइन होते हैं वो दिखते नहीं हैं, तो अपने हिसाब से आप लोग नेकलेस के डिज़ाइन बनाया करिए। अब जो इनकी नोज़ पे पिन है वो मैं बना रहा हूँ। अब पता नहीं इसको पिन कहते हैं क्या कहते हैं वो तो मुझे नहीं पता। अब जो राइट साइड में हेयर दिख रहे हैं वहाँ पे आप लोग को जो है कि इयरिंग्स को बचाते हुए वहाँ पे आप लोग को शेड करना होगा। तो इन सब चीज़ों का काफ़ी ध्यान देना चाहिए कि जब आप लोग इयरिंग्स बनाएं तो इयरिंग्स के इयरिंग्स के ऊपर आप लोग बाल ना बना दें ताकि इयरिंग्स छुप जाए, क्योंकि डार्क एरिया में जो है आप लोग को लाइट एरिया छुपाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आप लोग काफ़ी ध्यान से जो है उसको शार्प पेंसिल से करा करिए ताकि आप लोग का जो लाइट एरिया है वो इसमें कवर ना हो जाए। अब मैंने इनके नीचे के हेयर्स भी बना दिए। तो इसके बाद मैं अब इनके कपड़ों को बनाऊंगा। कपड़ों को बनाने से पहले आप लोग देख रहे हैं कि ये शादी का जोड़ा है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा बीड्स वगैरह होती हैं। तो मैंने बीड्स को बनाने के लिए मैंने टेन बी mechanical pencil का यूज़ करा है। अब उसके बाद मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ करूँगा ताकि जो झालर टाइप की आपको लग रही है फ्लॉस टाइप के, तो उसको मैं बनाऊँगा। अब मैंने फोर बी पेंसिल को ले लिया और इसको काफ़ी ज़्यादा शार्प कर दिया और आप लोग देख रहे हैं राइट साइड पर मैं हेयर्स टाइप के बना रहा हूँ। ये हेयर्स नहीं है, ये जो है कपड़े का ही पार्ट है जो कि फरी टाइप का कपड़ा है। तो यहाँ पे मैं उसको बना रहा हूँ और फिर इसको मैं जो है ब्लेंड कर दूंगा अपने ब्रश से और उसके बाद जो है Tombow के इरेजर से जो है इसमें बीच बीच में हाईलाइट दे दूंगा। और आप लोग देख सकते हैं काफ़ी हेयरी लग रहा है और ये कपड़े का ही पार्ट लग रहा है। तो इसी एकदम सेम तरीके से हम लोग लेफ्ट साइड में भी करेंगे जहाँ पे हम लोग ने बीड्स बनाई है। तो ऐसे आप लोगों को पहले ऑलरेडी डिसाइड कर लेना पड़ता है कि कहाँ पे आप लोगों को क्या करना है। उस हिसाब से आप लोग को समझ आ जाता है कि यहाँ पे ये चीज़ यूज़ करनी, यहाँ पे ये चीज़ यूज़ करनी। कभी आप लोग जब भी कमीशन वर्क करा करिए तो कोई भी तरीके का एक्सपेरिमेंट ना करा करिए, क्योंकि कमीशन वर्क ज़रा भी ख़राब हुआ तो क्लाइंट जो है लेता नहीं है जल्दी कमीशन वर्क। तो इसलिए जो है काफ़ी ध्यान दिया करिए और जितना नॉर्मली आप कर सकते हैं करा करिए, फालतू एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट वगैरह ना करा करिए इसके ऊपर। अब दोस्तों मैं इनके लेफ्ट साइड के जो मतलब कि इनके दुपट्टे के हेयर्स हैं उसको मैं बना लेता हूँ। वो भी मैं फोर बी में फोर बी पेंसिल से यूज़ कर रहा हूँ और ये काफ़ी बारीक बारीक मैं हेयर्स बना रहा हूँ। इसके बाद जो है मैं इसको ब्लेंड करने के बाद Tombow के इरेजर से इसको इरेज कर दूंगा। अगर आप लोग आप लोग पास Tombow का इरेजर नहीं है तो आप लोग इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि उसको आप लोग दे, बस थोड़ा सा लुक आ जाता है उससे, तो इसलिए मैं दे देता हूँ। अब मैं इनके दुपट्टा बना रहा हूँ। दुपट्टा बनाते टाइम आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप लोग रेफरेंस इमेज को पास से देखेंगे ऐसे टाइप की किसी, तो उसमें जो है जो स्लीव्स होती हैं वो अलग दिखती हैं, दुपट्टा अलग दिखता है, तो उन सबको आप लोग अलग अलग देख के अलग अलग शेड करिएगा। अब यहाँ पे जितना पार्ट अलग दिख रहा था उसको मैंने शेड करा है और वहाँ पे हाईलाइट दे रहा हूँ मैं। हाईलाइट देने के लिए जहाँ जो फूल वगैरह बने तो वो मैंने बनाए हैं, उसके लिए मैंने जेली रोल पेन का यूज़ करा है और ऊपर साइड पे जो है Tombow का इरेजर का यूज़ करा है। अब ये यहाँ पे थोड़ा लाइट दुपट्टा है तो यहाँ पे मैंने लाइट शेड करा है। तो इन सब चीज़ों का आप लोगों को ध्यान देना पड़ता है और आप लोग देख रहे हो काफ़ी थ्री डी लुक आ रहा है कि पीछे का जो दुपट्टा है वो थोड़ा लाइट है और आगे का दुपट्टा थोड़ा डार्क है। तो इन सब चीज़ों का काफ़ी ध्यान देना पड़ता है जब आप लोग कपड़ों को बनाते हैं। अब मैं इनकी स्लीव्स बना रहा हूँ, स्लीव्स थोड़ी डार्क होती हैं तो यहाँ पे शेडो भी कम पड़ रही तो यहाँ पे स्लीव्स डार्क बनेंगी।
अब मैंने इसको हल्के से ब्लेंड कर लिया टिश्यू पेपर की मदद से। अब जो है मैं फिर से जेली रोल पेन लूँगा और जहाँ जहाँ पे जो फूल और छोटे छोटे बीड्स वगैरह बने उसको मैं बनाऊँगा। एकदम ज़रूरी नहीं कि आप लोग जिस जगह पे जो चीज़ है वही बनाएं, अपने हिसाब से भी थोड़ा डिज़ाइन दे सकते हैं, क्योंकि डिज़ाइन बनने के बाद अच्छा लगता है। अब मैंने दोनों कपड़े बना लिए और मैंने ये वीडियो कट कर दी क्योंकि मैंने ऑलरेडी कई वीडियोज़ में आप लोगों को बताया कि मैं कोट पैंट वगैरह को कैसे शेड करता हूँ। तो उस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कैसे मैंने कोट पैंट को शेड करता हूँ। तो ऐसी कोई खास बात नहीं है इसमें, बस आप लोग को नॉर्मली शेड करना और डार्क डार्क और लाइट वैल्यूज़ को देखना है। अब मैं जो है यहाँ पे एक बॉय को बना रहा हूँ, तो इसके लिए मैं फोर बी mechanical pencil का यूज़ कर रहा हूँ, जहाँ पे पतले एरियाज हैं, इनकी मुस्टैच वगैरह के पास थोड़े पतले एरियाज हैं, तो वहाँ पे मैं फोर बी mechanical pencil को यूज़ कर रहा हूँ। और लिप्स को करने के लिए मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ थोड़ा डार्क करने के लिए, क्योंकि इनके लिप्स थोड़े डार्क हैं। अब ऊपर मैं आईब्रोज़ बना रहा हूँ, आईब्रोज़ बनाते टाइम भी जो है टेन बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ मैं। तो आप लोग अपने हिसाब से ज़रूरी नहीं कि फोर बी यूज़ करें, टेन बी यूज़ करें, डार्क पेंसिल आप लोग जहाँ पे डार्क यूज़ होना है तो कर सकते हैं। बस डिपेंड करता है कि आप लोग को कितनी ज़्यादा सफाई चाहिए। अगर ज़्यादा सफाई चाहिए तो फोर बी mechanical pencil उठा लिए, और अगर ज़्यादा बड़ा एरिया करना है तो टेन बी पेंसिल उठा लिए, नॉर्मल जो वुडन वाली होती है। तो ये सब आप लोग अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, अपने हिसाब से अपने इसको सेट कर सकते हैं। तो जब आप लोग ज़्यादा स्केचिंग करते रहेंगे तो आप लोग खुद समझ में आने लगे कहाँ पे कौन सी चीज़ यूज़ करना है। आप लोग पास सिक्स बी पेंसिल हो तो उससे आप लोग फोर बी भी कर लेंगे और ज़्यादा डार्क वैल्यूज़ भी ऑब्टेन कर लेंगे। तो अब मैं इनके हेयर्स बना रहा हूँ। हेयर्स वगैरह बनाना इसमें काफ़ी ज़्यादा आसान है क्योंकि इनके हेयर्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइंड है। तो जो भी ज़्यादातर डिज़ाइंड हेयर्स वगैरह होते हैं उनको बनाना काफ़ी आसान होता है। तो अब इनके हेयर्स के आराम से हम लोग को पता चल रहा है कौन सी डायरेक्शन है और इनकी बियर्ड ही पता चल रहा है। अब बियर्ड बनाते टाइम आप लोग को एक चीज़ का ध्यान देना है। अब यहाँ पे थोड़ा मेन चीज़ आती है, बियर्ड वगैरह इनकी थोड़ी हल्की है तो एकदम हल्की थोड़ी बनाइएगा, एकदम ये नहीं कि डार्क बना दी। तो आप लोग देख रहे हो मेरी जो बियर्ड मैंने बनाई थोड़ी हल्की बनाई है, तो इसमें आप लोग कुछ करना नहीं रहता, स्ट्रोक थोड़ा दूर दूर पे लगाने, एकदम जो है ओवरलैप नहीं करने स्ट्रोक्स। तो उससे क्या होगा, आप लोग की जो बियर्ड है वो हल्की बनेगी और अच्छी भी लगेगी। और ऊपर की फेस की बियर्ड अलग होती है और जो थोड़ी गर्दन के पास आती है आपकी बियर्ड वो अलग होती है, तो उसके हिसाब से भी आप लोग को डायरेक्शन चेंज करनी पड़ती है बियर्ड की। अब मैंने ऊपर जो चीक्स के ऊपर बियर्ड आती वो मैंने बनाई, ये सीधी सीधी बियर्ड होती है, ठीक है। अब आप लोग जो है नीचे गर्दन के पास आ जाइए, तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे थोड़े टेढ़े टेढ़े हेयर्स हैं, तो जिस डायरेक्शन में हेयर्स जाते हैं उस डायरेक्शन में आप लोग को बनाने पड़ते हैं। तो यही सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनसे आप लोग को अच्छा रियलिज्म मिलता है और बढ़िया आप लोग स्केच बना ले जाते हैं। अब यहाँ मैं देख रहे होंगे थोड़े टेढ़े हेयर्स बने हुए हैं, तो उसी हिसाब से मैं उसी डायरेक्शन में हेयर्स को बना रहा हूँ। अब ये हम लोग की बियर्ड कंप्लीट हो चुकी है और बियर्ड काफ़ी लाइट भी है, एकदम डार्क नहीं बनानी है आपको। अब यहाँ पे मैं ईयर्स को बना रहा हूँ। ईयर्स को बनाने का सबसे बढ़िया तरीका यही है कि जितने भी डार्क एरियाज उनको डार्क कर लिए, फिर उसके बाद जो है लाइट पेंसिल से लाइट एरियाज को शेड कर लिए। और बाकी जितना चाहें आप लोग रियलिज्म दे सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा आप लोग टाइम लगाएं।
अब मैं इनके हेयर्स बना रहा हूँ। हेयर्स का डायरेक्शन भी जो है फोटो में अच्छे से दिख रहा है किस डायरेक्शन में हेयर्स गए हुए हैं, तो आसानी से आप लोग बना ले जाएंगे। हेयर्स काफ़ी ट्रिम्ड है, तो आप लोग को जो है बस आप लोग को एक चीज़ का ध्यान रखना है कि काफ़ी यूनिफॉर्म मोशन में आप लोग को जो है हेयर्स बनाने हैं। तो ऐसी काफ़ी टाइप के आप लोग रेफरेंस इमेजेस मिलती हैं, जो ब्राइडल और ग्रूम्स की जो रेफरेंस इमेजेस होती हैं वो काफ़ी बढ़िया होती हैं, क्योंकि ये अच्छे अच्छे कैमरा से खिंची रहती हैं, तो इनकी फ़ोटोज़ वगैरह आपको अच्छी मिल जाती हैं। तो इसमें आप लोग को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, आप लोग को सारे शेड वगैरह पता रहेंगे। लेकिन जो है ज्वेलरीज़ वगैरह जो होती हैं दूर की फ़ोटोज़ में ख़राब हो जाती है, तो ज्वेलरीज़ वगैरह आपको अपने हिसाब से बनानी पड़ेगी। अदरवाइज़ आप लोग हेयर्स वगैरह को खुद ही समझ लेंगे कहाँ कहाँ पे किस डायरेक्शन में हेयर्स है। तो दोस्तों अब ये स्केच ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। जो ये हाथ है मुझे ब्राइड का बस बनाना है इनके शोल्डर के ऊपर। अब इसके बाद ये स्केच पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग को ये स्केच कैसा लगा ये आप लोग जो है मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और आप लोग जब किसी ब्राइड और ग्रूम का स्केच बनाए तो आप लोग ये सब ट्रिक्स थोड़ी बहुत यूज़ कर सकते हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ें आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं मेरी स्केचेस से। और आप लोग को वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इंस्टाग्राम के लिंक सारे डिस्क्रिप्शन में है, और जो है आप लोग को जो मैं पेंसिल वगैरह यूज़ करता हूँ ना वो भी जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, तो उस पर आप लोग जाके क्लिक कर सकते हैं और वो पेंसिल वगैरह खरीद सकते हैं। काफ़ी सस्ती चीज़ें मैं यूज़ करता हूँ, कोई भी महंगी चीज़ें नहीं है। फैंसी चीज़ें आप लोग जब अच्छी हो जाए drawing तब लीजिए। तो मिलता है आपसे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए।